इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे कोलकाता नाइट राइडर्स और चेन्नई सुपर किंग्स यानी कि kol vs csk के बीच में आईपीएल का जो मैच नंबर 33 खेला जाएगा। आज शाम साढ़े सात बजे मैच स्टार्ट होगा, तो वीडियो कंप्लीट देखना। मैं डिटेल में इस मैच को कवर करने वाला हूँ। इंपॉर्टेंट जो भी स्टेट्स है, कौन से प्लेयर्स को टीम में पिक करना है भाई, किसको ड्रॉप करना है, कैप्टनसी किसको करेंगे, वाइस कैप्टनसी किसको करेंगे, सब कुछ आपको इसी वीडियो में बहुत ही बढ़िया तरीके से कवर करके सारी चीज़ें दूंगा। तो वीडियो कंप्लीट देखना और कंप्लीट वीडियो देखने के बाद में पूरे स्टेट्स से समझने के बाद अगर आप लोग अपना टीम सेट करोगे ना, आप लोग भैया सौ परसेंट यहाँ पर विन करके जाओगे, ठीक है। तो चीज़ें मिस मत करना, बिल्कुल भी स्टैट्स आपको मिस नहीं करने, सभी प्लेयर्स के मिलेंगे। इवन आपको मैचअप्स भी यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, कौन से गेंदबाज ने किस बल्लेबाज को कितनी बार आउट कर रखा है, ठीक है। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की ऑप्शंस आपको जो इस वीडियो में बताऊंगा ना बॉस, आपको कहीं पे भी नहीं मिलने वाली है। क्यों आपको उन प्लेयर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, जब आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देखोगे ना तो आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएगी। तो वीडियो को स्किप मत करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। कोई भी मैच की वीडियो अपलोड होगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े हो, इसी वीडियो के comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, ज्वाइन कर लेना। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगे, फाइनल टीम में कोई चेंज करेंगे लास्ट मोमेंट पे, तो आपको सारी अपडेट्स Telegram Channel पर जरूर से मिलेंगे। प्लस आपको ग्रैंड लीग की जो इंपॉर्टेंट टिप्स रहेंगी वो भी टेलीग्राम पे टॉस के बाद प्रोवाइड करवा दूंगा, तो ज्वाइन कर सकते हो। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा। मैच की बात करते हैं भाई, वेन्यू रहेगा ईडन गार्डन्स कोलकाता के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा, मतलब kkr की टीम का होम वेन्यू देखने को मिलेगा। टोटल यहाँ पे दोनों देखोगे वेन्यू पे 81 मैच हुए, 34 विन करे फर्स्ट बैटिंग ने, सैंतालीस विन करे सेकंड बैटिंग ने। थोड़े से ज़्यादा मैचेस यहाँ पे कंपेयर अगर मैं करूँगा फर्स्ट बैटिंग के साथ तो सेकंड बैटिंग ने ज़्यादा मैच विन करे, ठीक है। तो इस मैच में भी जो टीम टॉस करेगी शायद पहले गेंदबाजी का डिसीजन लेगी, यानी कि चेज करना काफ़ी ज़्यादा पसंद कर सकती है, ठीक है। एवरेज जो स्कोर है लगभग एक सौ बासठ का। अब एक चीज़ ध्यान रखना, ये जो मैच है ईडन गार्डन्स कोलकाता के वेन्यू पे, अब यहाँ पे कोलकाता के वेन्यू पे क्या होता है कि नॉर्मली रन बढ़िया देखने को मिलते हैं, मतलब बैटिंग कंडीशंस आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएंगी। वो आपको आगे इस वेन्यू पे जो मैचेस हुए रिसेंटली उनके बारे में बताऊंगा, तब आपको और चीज़ें बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएंगी। स्कोरिंग पैटर्न में देखोगे एक सौ नब्बे प्लस तेरह बार स्कोर बना और एक सौ पचास से कम जो है छब्बीस बार स्कोर बना। ओवरऑल देखोगे टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के अंदर तो छब्बीस बार जो कि डेढ़ सौ से कम का स्कोर बना, वो मैक्सिमम टाइम्स आपको दिखेगा। लेकिन वेन्यू बढ़िया है क्योंकि आईपीएल के अंदर ऐसा आपको देखने को मिलेगा कि भाई विकेट्स आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएंगे, ठीक है। तो रन्स बनने की उम्मीद रहेगी एक सौ सत्तर रन मेरे हिसाब से कहीं नहीं गई, क्योंकि दोनों टीम्स की बैटिंग देखोगे ना वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो एक सौ सत्तर रन तो यहाँ पे लगाने पड़ेंगे, चाहे सीएसके पहले बैटिंग करे या फिर kkr की टीम पहले बैटिंग करे। एक सौ सत्तर से कम रन बनेंगे, डिफेंड करना दोनों टीम्स के लिए काफ़ी मुश्किल हो सकता है। और मेरे हिसाब से इस मैच में kkr के विन करने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहेंगे। देखो सीएसके कब विन कर सकते हैं, सीएसके अगर यहाँ पे सेकंड बैटिंग करेगी ना तो मैं समझूंगा उनके विनिंग के चांसेस हाई रहेंगे, क्योंकि सीएसके की टीम के पास में ना बॉलिंग डिपार्टमेंट में आपको कोई भी जो है एक भी थोड़ा बहुत अच्छा प्लेयर मिलेगा नहीं, क्योंकि बॉलिंग काफ़ी ज़्यादा आपको ख़राब मिलेगी अगर मैं सीएसके की बात करूँ। kkr के पास में फिर भी आपको थोड़े बहुत अच्छे गेंदबाज जरूर मिल जाएंगे। तो सीएसके अगर पहले बैटिंग करेगी तो मेरे हिसाब से विनिंग के चांसेस थोड़े कम हो जाएंगे और सेकंड बैटिंग करेगी तो मैं विनिंग के चांसेस सीएसके के थोड़े ज़्यादा समझ के चलूंगा। नीचे आओगे रिसेंट मैचेस में बात करें, लास्ट मैच चौदह अप्रैल दो हज़ार तेईस सनराइजर हैदराबाद ने दो करे थे, kkr ने 205 करे थे। दोनों पारियों में 200 प्लस का स्कोर बना था और यही चीज़ आपको दो मिनट पहले बोली कि भाई ईडन गार्डन्स के वेन्यू पे नॉर्मली स्कोर बढ़िया बनता है, ठीक है, तो वो देख लेना। उसके बाद में सेकंड मैच में देखोगे यहाँ पे छह अप्रैल 2023 को था, kkr ने 204 करते, आरसीबी 123 करके गई थी। अब आरसीबी की टीम के साथ में आपको क्या सिचुएशन देखने को मिलेगी, अगर आरसीबी के साइड से विराट, फाफ डु प्लेसिस और मैक्सवेल, अगर ये तीन प्लेयर चलेंगे आरसीबी अच्छा परफॉर्म करेगी, क्योंकि इनके मिडल ऑर्डर में या फिर लोअर ऑर्डर में ऐसे कोई प्लेयर है नहीं जो कि भैया रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में बड़ी पारियां अपनी टीम के लिए खेल के जाएंगे, ठीक है, तो वो देख लेना। तो यहाँ पे यही रीजन है कि आरसीबी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, क्योंकि स्टार्टिंग में फाफ और यहाँ पे विराट दोनों प्लेयर्स जो है फ्लॉप गए थे, तो उसी वजह से यहाँ पे आरसीबी ने उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया था। लेकिन kkr ने फर्स्ट बैटिंग में बढ़िया स्कोर किया 204 का, ठीक है। नीचे आओगे थर्ड मैच आपको दिखा दूं, पच्चीस मई 2022 आरसीबी ने 207 करे थे, लखनऊ सुपर जायंट्स ने एक सौ तिरानवे करे थे। यहाँ पे भी देखोगे दोनों पारियों में बढ़िया स्कोर बना था, फर्स्ट पारी 200 प्लस, सेकंड पारी में भी ऑलमोस्ट 200 बन गया, लेकिन चैलेंजर्स की टीम ने जो है चौदह रन से मैच को विन किया था। फोर्थ मैच में आओगे चौबीस मई दो हज़ार बाईस, ये भी दो हज़ार बाईस के सीजन का मैच है, राजस्थान ने वन एट्टी एट करे, गुजरात ने वन नाइन्टी वन बना के चेज कर दिया था। यहाँ पे भी देख पाओगे कितना बढ़िया स्कोर बना। अब देखो एक सौ अस्सी, एक सौ पिचासी, एक सौ नब्बे का स्कोर टी ट्वेंटी मैच में बहुत तगड़ा स्कोर होता है, ठीक है। फोर्थ मैच देखोगे एक सौ अट्ठासी का स्कोर बना, यहाँ देखोगे दो सौ सात बने, ऊपर आपको लेके आऊंगा सेकंड मैच में भी देखोगे दो सौ चार का स्कोर बना, यहाँ देखोगे फर्स्ट मैच में भी दो सौ अट्ठाईस बने, ठीक है। तो हर मैच में देख पाओगे यहाँ पे लगभग ऑन एन एवरेज एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर से ज़्यादा का स्कोर आपको बनता हुआ दिख रहा है, तो बैटिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएगी। ये चीज़ आपको रिसेंट मैचेस के स्टेट से समझ आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करें हेड टू हेड मैच में आईपीएल के अंदर दोनों टीम्स के बीच में छब्बीस मुकाबले हुए, kkr ने नौ विन करे, चेन्नई ने सत्रह विन करे। तो चेन्नई आपको थोड़ा आगे देखने को मिलेगी, लेकिन इस सीजन चेन्नई की जो गेंदबाजी है वो थोड़ी सी कमज़ोर है, तो यहाँ पे kkr कहीं ना कहीं उस चीज़ का जरूर बेनिफिट उठा सकती है, ठीक है। दूसरी चीज़ बता दूं दोस्तों, अगर आपने Vision11 को डाउनलोड नहीं किया तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। पहली बार साइन अप करोगे पाँच सौ रुपीज़ का आपको कैश बोनस भी मिल जाएगा। अगर इनके मेन फीचर्स की बात करूं तो मेरे हिसाब से आपको बहुत तगड़ी ऐप देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, ज़बरदस्त इनके फीचर है। Second inning fantasy instant withdrawal आप लोग कर पाओगे। आईपीएल के हर मैच में आपको पचास हज़ार का यहाँ पे फ्री गिव अवे भी मिलता है भाई। मल्टीपल कॉन्टेस्ट यानी कि सिंगल क्लिक के अंदर आप लोग दो सौ तक यहाँ पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। रिवर्स फैंटेसी, बॉलिंग फैंटेसी और बैटिंग फैंटेसी खेल पाओगे। जो मेन चीज़ है भैया, सबसे कम आपको इस प्लेटफॉर्म पे एंट्री फी देखने को मिलेगी। तो ज़बरदस्त ऐप है भाई, आप लोग अपना टीम बना सकते हो। इस मैच की भी अगर बात करूँ, पचास हज़ार का आपके लिए फ्री का गिव अवे है, तो फ्री का अगर कुछ भी मिले ना छोड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। तो जाके ज्वाइन कर लेना, Vision11 का लिंक आपको नीचे डाउनलोड कर सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पाँच सौ रुपीज़ कैश बोनस भी आपको साइन अप करोगे पहली बार तो आपको मिल जाएंगे। उसके बाद में इसी मैच में आपको पैंतीस लाख की मेगा ग्रैंड लीग जो है वो भी देखने को मिल जाएगी। तो बहुत ज़रूर ज्वाइन करना, क्योंकि हर मैच में आपको पचास हज़ार का तो फ्री गिव अवे कन्फर्म है कि भाई मिलेगा ही मिलेगा, क्या पता किस मैच में आपका नंबर लग जाए, ठीक है।
तो जरूर स्टार्ट कर सकते हो खेला Vision11 पे। डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। उसके बाद में आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ से सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जो kkr की टीम रहेगी इनकी प्लेइंग इलेवन के बारे में, ठीक है। अब kkr की साइड से अगर मैं बात करूँ तो जेसन रॉय के साथ में आपको लिटन दास ओपनिंग करते हुए एक बार फिर से दिख सकते हैं। वेंकटेश अय्यर रहेंगे, नीतीश राणा, मनदीप सिंह, रिंकू सिंह, आंद्रे रसल, यहाँ पे सुनील नरेन रहने वाले हैं। उसके बाद में अनुकूल रॉय रहेंगे, उमेश यादव, वरुण चक्रवर्ती और भैया कुलवंत खिजरोली। अब देखो चेंजेस की अगर बात करूँ तो आपको क्या चेंजेस मिलेंगे। यहाँ से अगर बात करूँ शार्दुल ठाकुर के हाई चांस रहेंगे, या तो भैया कुलवंत खिजरोलिया की जगह पे वापसी करेंगे या फिर उमेश की जगह पे आपको शार्दुल ठाकुर टीम में आज के मैच में जरूर kkr की साइड से खेलते हुए दिख सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगर परफॉर्मेंस देखोगे kkr की साइड से जेसन रॉय, लिटन दास दोनों प्लेयर सिर्फ लास्ट मैच खेले, रॉय ने तैंतालीस करे थे, लिटन दास उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, लेकिन काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर है, राइट हैंडेड बल्लेबाज है भाई, बांग्लादेशी प्लेयर है, टी ट्वेंटी का बहुत अच्छा प्लेयर है, ठीक है, जरूर टीम में जगह दे सकते हो। वेंकटेश अय्यर की फॉर्म काफ़ी शानदार है, उनतालीस के एवरेज के साथ में दो सौ चौंतीस रन कर चुके हैं। सामने csk की टीम है जिनकी बॉलिंग उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं, और मेनली भैया देखो वेंकटेश अय्यर लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, ठीक है, मेन जो इनके गेंदबाज है उनमें आपको मिलेंगे स्पेशली भैया रविंद्र जडेजा। और देखो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज के सामने थोड़ी सी प्रॉब्लम जरूर होगी गेंदबाजी करने में, तो वो ध्यान में रखना। यहाँ पे क्या होगा कि आज के मैच में मोइन अली भी भैया दो से तीन ओवर की गेंदबाजी करा सकते हैं। क्यों करा सकते हैं? क्योंकि इनके पास में वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा, रिंकू सिंह ये ऐसे प्लेयर है जो कि लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, तो इनके सामने मोइन अली का यूज चेन्नई की टीम जरूर कर सकती है, ठीक है, वो ध्यान रखना। तो मोइन अली के दो तीन ओवर की इंपॉर्टेंस आज के मैच में ज़्यादा रहेगी। नीतीश राणा देखोगे छह इनिंग में एक सौ चौवन रन है, साढ़े पच्चीस का एवरेज है, दो विकेट भी निकाले थे क्योंकि वहाँ पे स्पिन हो रहा था बॉस, ठीक है, और स्पिन हुआ तो वहाँ पे राणा ने गेंदबाजी करवाई और दो विकेट्स भी निकाले थे, लेकिन यहाँ पे शायद आपको नीतीश गेंदबाजी करते हुए नहीं दिखेंगे। मनदीप सिंह उतनी अच्छी फॉर्म है नहीं। रिंकू की बात करें पैंतालीस का एवरेज एक सौ अस्सी रन कर चुके हैं, लेकिन क्यों kkr की टीम इनका बैटिंग ऑर्डर इतनी नीचे कर रही है वो मेरी समझ से बाहर है। देखो प्लेयर बहुत टैलेंटेड है और ये टैलेंट आप लोग इस सीजन में इनका देख भी चुके होंगे, ठीक है, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा ऊपर इनको जरूर बैटिंग करनी चाहिए। मनदीप को टीम से बाहर कर सकते हैं, रिंकू को ऊपर खिला लो, मनदीप को नीचे रख लो, ये चेंज भी ये कर सकते हैं। रसल को भी ये बहुत नीचे रख रहे हैं, मेरे समझ से बाहर है ये चीज़, क्योंकि रसल जो कर सकते हैं पूरी kkr की टीम में कोई नहीं कर पाएगा, तो इनको ऊपर मेरे हिसाब से तो खेलना चाहिए, बाकी वो इनके कैप्टन के ऊपर डिपेंड करता है। छह इनिंग नाइन्टी एट रन से साढ़े चौबीस का एवरेज है, तीन विकेट निकाल चुके हैं। सुनील नरेन छह इनिंग छह विकेट, अनुकूल रॉय उतनी अच्छी फॉर्म है नहीं, उमेश ने छह इनिंग में एक विकेट, चक्रवर्ती नौ विकेट, खजरोलिया ने कोई विकेट नहीं लिया, ठीक है। दो आपको जो बेंच के ऊपर प्लेयर्स मिलेंगे शार्दुल ठाकुर और सुयास शर्मा, दोनों शायद आपको यहाँ पर एक इंपैक्ट में देखने को मिलेगा और ठाकुर हो सकता है डायरेक्ट आपको प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए दिख जाए, ठीक है। तो ये रहेगी दोस्तों kkr की टीम। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के बारे में। ऋतुराज गायकवाड़ डीवन गोन में ओपनिंग करेंगे, अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे, मोइन अली, अंबाती रायडू। उसके बाद में रहेंगे दोस्तों यहाँ से रविंद्र जडेजा, एम एस धोनी, महेश तीक्षणा, तुषार देशपांडे, आकाश सिंह और मतीश पाथीराना, ठीक है। ये टीम रहेगी चेन्नई सुपर किंग्स की। अब इस टीम में कोई चेंजेस होंगे नहीं क्योंकि बेन स्टोक्स, दीपक चाहर।
शायद आपको एक दो मैचेज और खेलते हुए ना दिखे सीएसके की साइड से, वो ध्यान रखना। अभी उनके बारे में कंफर्म न्यूज़ आ चुकी है। तो बेन स्टोक्स और दीपक चाहर आज का मैच एक बार फिर से आपको मिस करते हुए जरूर दिखेंगे। गायकवाड़ कॉनवे दोनों तगड़ी फॉर्म है सीएसके के लिए और सीएसके को मैच को विन करना है, बढ़िया स्टार्ट देना पड़ेगा गायकवाड़ और कॉनवे को एक बार फिर से। लास्ट मैच कॉनवे ने काफ़ी तगड़ी पारी खेली थी, गायकवाड़ को भी बढ़िया स्टार्ट मिला था, लेकिन किस्मत खराब थी भाई जहाँ पर रन आउट होके गए थे, ठीक है। वो तो गेंदबाज के हाथ के लग के गेंद विकेट के अंदर लग गई बॉस, वरना यहाँ पे गायकवाड़ भी बहुत अच्छी पारी खेल के जाता लास्ट मैच में। अजिंक्य रहाणे बढ़िया फॉर्म में साढ़े चौंतीस का एवरेज दिखाया है, ठीक है। शिवम दुबे रहेंगे साढ़े छब्बीस का एवरेज। मोइन अली देखोगे चार इनिंग में छह विकेट, बल्लेबाजी में कुछ खास किया नहीं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मैं प्रेफर करूंगा नहीं, क्योंकि मोइन अली भरोसे लायक बंदा है नहीं, कहीं कहीं पे भी किसी भी सिचुएशन में अपना विकेट थ्रो करके जा सकता है, ठीक है। अंबाती रायडू रहेंगे, रविंद्र जडेजा छः इनिंग में नौ विकेट है, धोनी ने चार इनिंग में 59 रन करे, थिक्सना ने तीन इनिंग दो विकेट, तुषार देशपांडे बढ़िया टच में है, सीएसके पहले गेंदबाजी करेगी, जरूर आप लोग देशपांडे को टीम में रखोगे, ठीक है। छह इनिंग में दस विकेट ये निकाल चुके, आकाश सिंह तीन इनिंग चार विकेट, मथीस पाथिराना दो इनिंग में तीन विकेट है। तो ये रहेगी सीएसके की टीम। उसके बाद में नीचे चलेंगे, यहाँ से जो मेन चीज़ आएगी बैट्समैन वर्सेज बॉलर्स के मैचअप्स के बारे में बात करते हैं। अब अगर मैं मैचअप्स की बात करूंगा, सबसे पहले सीएसके के बल्लेबाजों की बात करेंगे केकेआर के बॉलर्स के सामने। ऋतुराज गायकवाड़ के साथ शुरुआत करते हैं, उमेश के सामने एक बार आउट हुए, नरेन के सामने एक बार, रसल के सामने एक बार और चक्रवर्ती के सामने एक बार। लेकिन टिकाऊ बल्लेबाज है, मेरे हिसाब से उतना कोई खास फर्क पड़ेगा नहीं। चलने के चांसेस मैं गायकवाड़ के थोड़े ज़्यादा समझूंगा, क्योंकि देखो टिकाऊ बल्लेबाज है, इतना ईजिली अपना विकेट थ्रो करके नहीं जाएगा, ये चीज़ मुझे क्लियर है भाई ऋतुराज गायकवाड़ के बारे में, ठीक है। बाकी मैचअप्स के अकॉर्डिंग अगर आपको चलना और अगर आपको लगता है कि नहीं गायकवाड़ को ड्रॉप करना चाहिए तो आप लोग अपने हिसाब से देख लेना, लेकिन गायकवाड़ मेरी टीम में जरूर रहेगा, मैं इनके मैचअप्स के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करने वाला। उसके बाद में डीवन कॉनवे रहेंगे, उमेश के सामने एक बार उठे। अब ये बल्लेबाज भी मेरी टीम में आपको मिल जाएगा, क्योंकि कितना स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग है, विकेट थ्रो करके जाएगा नहीं, क्योंकि भैया ये फील्ड के साथ में खेलेगा, ठीक है। छक्के भले ही कम लगाए लेकिन चौके आपको ज़बरदस्त लगाते हुए दिखेगा, सिंगल डबल्स के साथ में इनिंग को भी बिल्ड करके चलेगा, ठीक है। तो डीवन कॉनवे, ऋतुराज गायकवाड़ दोनों मेरी टीम में रहेंगे, चाहे मैचअप्स कितने भी खराब हो या फिर कितने भी अच्छे क्यों ना हो। उसके बाद में अजिंक्य रहाणे की बात करेंगे, यहाँ पे आप लोग थोड़ा रिस्क ले सकते हो ड्रॉप करके। उमेश के सामने दो बार आउट हुए, नरेन के सामने चार बार। यहाँ पे आंकड़े थोड़े थोड़े नहीं भाई बहुत ज़्यादा खराब है। नरेन के सामने छप्पन गेंद में केवल 71 रन और चार बार आउट हो चुके, तो ये सबसे खराब आंकड़े मुझे दिखे अजिंक्य रहाणे के। लेकिन करंट जो फॉर्म है वो काफ़ी बढ़िया है, रिस्क लेना तो रहाणे को ड्रॉप कर सकते हो, आज के मैच की ये टिप रहेगी, ठीक है। रसल ने एक बार आउट इनको कर रखा है, बाकी किसी गेंदबाज के सामने उन्होंने इतनी ज़्यादा गेंदें फेस करी नहीं। उसके बाद में मोइन अली रहेंगे, भरोसे लायक बंदा है नहीं बैटिंग के अंदर, आपको बता दूं कहीं पे भी अपना विकेट थ्रो करके जा सकते हैं। नरेन के सामने ये भी ऑलरेडी दो बार आउट हो चुके, बाकी गेंदबाजों के सामने उतनी ज़्यादा गेंदें इन्होंने फेस नहीं करी, या फिर ये कहूँ कि भाई अपना विकेट नहीं दिया, ठीक है। तो यहाँ पे नरेन के सामने मोइन अली और भैया यहाँ पे अजिंक्य रहाणे, दो बल्लेबाज जो कि सीएसके के थोड़ा सा संभल के जरूर खेलना पड़ेगा। उसके बाद में शिवम दुबे जो कि हिटिंग तगड़ी कर सकते हैं, राणे रसल के सामने एक बार आउट हुए, चक्रवर्ती के सामने एक बार आउट हुए। लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, मेरे हिसाब से उतनी प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, हार्ड हिटर बल्लेबाज है, किसी भी सिचुएशन में सीएसके के लिए ना बहुत अच्छी पारी खेल के जा सकते हैं। तो मेरे हिसाब से दुबे को यहाँ पे ऊपर बैटिंग करवानी भी चाहिए, जस्ट अजिंक्य रहाणे यानी कि सेकंड डाउन पे शिवम दुबे मेरे हिसाब से दिखने चाहिए। मोइन अली से तो कहीं ना कहीं बेटर ऑप्शन है, यहाँ पे सीएसके को जरूर मिल जाएंगे। तो सीएसके के जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनके पूरे मैचअप्स आपके सामने अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। मैं नीचे चलता हूँ दोस्तों, यहाँ से बात करते हैं kkr के बल्लेबाजों की csk के बॉलर्स के सामने। अब एक चीज़ बता दूं, जो kkr के बल्लेबाज है इनके उतने ज़्यादा मैचअप्स आपको नहीं मिलेंगे, क्योंकि भाई एक तो भैया ये बल्लेबाज ऐसे हैं जिन्होंने ज़्यादा आईपीएल में मैचेस नहीं खेले, दूसरा csk के जो बॉलर्स है ना उन्होंने भी उतने ज़्यादा मैचेस आईपीएल में खेले नहीं है, तो उतने ज़्यादा मैचअप्स आपको kkr के बल्लेबाजों को नहीं मिलेंगे। लेकिन जितने भी अवेलेबल हैं वो मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। रॉय देखोगे किसी भी गेंदबाज को आउट हुए नहीं है, क्योंकि भैया आपको बता दिया ऑलरेडी आईपीएल में रॉय ने उतने ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे वेंकटेश अय्यर देखोगे, इन्होंने मैचेस जरूर ज़्यादा खेले, लेकिन csk के जो बॉलर्स है वो काफ़ी नए बॉलर्स हैं, ठीक है, उन्होंने उतने ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, तो उनके भी आपको वेंकटेश अय्यर के केस में उतने मैचअप्स मिलेंगे नहीं। लेकिन देशपांडे के सामने खेले, आउट नहीं हुए। जडेजा के सामने सिर्फ पाँच गेंदें खेली और अपना विकेट नहीं दिया। उसके बाद में नीचे आओगे नीतीश राणा की बात करेंगे, ये भी किसी भी csk के बॉलर को अब तक अपना विकेट देके नहीं गए, ठीक है। नीचे चलेंगे रसल की बात करते हैं। रसल यहाँ पे सिर्फ एक बार मोइन अली के सामने आउट हुए, बाकी किसी भी csk के गेंदबाज को आउट नहीं हुए। और जडेजा के सामने देखोगे उनतीस गेंद में तो अड़तालीस रन भी कर रखे, तो काफ़ी तगड़ी बैटिंग है। मेरे हिसाब से रसल इस मैच की कैप्टनसी की बहुत बढ़िया पिक हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि भैया देखो csk के सामने ना थोड़े से उतने ज़्यादा एक्सपीरियंस बॉलर्स आपको नहीं दिखेंगे, थोड़े से इनएक्सपीरियंस बॉलर्स हैं, नए लड़के हैं, तो भैया रसल देखो बहुत तगड़ा प्लेयर है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगर kkr की टीम आज के मैच में रसल को थोड़ा ऊपर अगर प्रमोट कर देना बैटिंग में, तो रसल मेरे हिसाब से आज के मैच में बहुत तगड़ी पारी खेल के जा सकते हैं, ठीक है। तो कैप्टनसी की बहुत अच्छी पिक रहेगा, लेकिन उम्मीद करूंगा kkr थोड़ा ऊपर बैटिंग इनको जरूर करवाए। अब ज़्यादा नीचे बैटिंग में रखेंगे उतनी ज़्यादा अगर गेंदें खेलने को मिलेगी ही नहीं तो भाई फिर तो क्या ही कह सकते हैं। लेकिन अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है kkr, ज़रूर रसल को आप लोग अपनी टीम में एज ए कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो पूरे मैचअप्स आपके सामने अच्छे से एक बार रीड कर लेना, ठीक है। मैं अभी आपको लेके चलता हूँ सीधा डेमो टीम पे, लेकिन डेमो टीम रहेगी, फाइनल टीम टॉस के बाद टेलीग्राम पे आएगी दोस्तों, ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम लिंक आपको नीचे comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिल जाएगा। अभी देखोगे मेरे जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो आपके सामने, लेकिन ये जो टीम है ना भाई, ये देखो ओल्ड फैंटेसी रूल के चलते टीम है, ठीक है, जहाँ पे आपको मिनिमम तीन प्लेयर बैटिंग सेक्शन से, मिनिमम तीन प्लेयर ऑलराउंडर सेक्शन से और मिनिमम तीन प्लेयर आपको बॉलिंग सेक्शन से पिक करने पड़ेंगे। लेकिन न्यू फैंटेसी रूल के अकॉर्डिंग अगर आप लोग टीम बनाओगे ना तो वो टीम थोड़ा अलग बनेगी और वो टीम आपकी बढ़िया भी बन सकती है, वो भी ध्यान रखना, ठीक है। तो जो न्यू फैंटेसी रूल के तहत जो टीम आएगी ना वो आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद जरूर मिलेगी, तो ज्वाइन करके रखना। अभी के लिए आप लोगों को चेंज बता दूँ, यहाँ पे आप लोग रॉय को ड्रॉप करके डायरेक्ट मोइन अली को टीम में पिक कर सकते हो, ठीक है। ये चेंज आप लोग अपने हिसाब से देख लेना। बाकी अच्छी ऑप्शन में आपको यहाँ पे लिटन दास भी मिल जाएंगे, तो उनको भी ट्राई कर सकते हो। सेफ जाना है, रॉय को ड्रॉप करके सीधा मोइन अली को टीम में पिक कर लेना, ये आपकी सेफ टीम बन जाएगी। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी गायकवाड़ है बॉस, डेवन कॉनवे, यहाँ पे आंद्रे रसल रहेंगे, वेंकटेश अय्यर जो कि काफ़ी अच्छी फॉर्म में है। ये चार प्लेयर मेरे हिसाब से अगर आपको सेफ खेलना है तो बहुत अच्छी पिक्स हैं, लेकिन अगर आपको कुछ यूनिक ट्राई करना है तो आप लोग यहाँ पे जेसन रॉय को इस मैच में ट्राई कर सकते हो, सुनील नरेन जो कि परेशान कर सकते हैं csk के बल्लेबाजों को, तो इनको ट्राई कर सकते हो। और एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पे अगर आपको शिवम दुबे की टीम में चाहिए ना तो भाई शिवम दुबे के साथ में भी आप लोग जा सकते हो, ठीक है। लेकिन जब आप लोग ओल्ड न्यू फैंटेसी रूल के चलते टीम बनाओगे ना तो वो टीम मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं आपकी बहुत अच्छी बन सकती है। ओल्ड फैंटेसी रूल में शायद इस मैच में टीम बना के आपको ज़्यादा कुछ ना मिले, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिस्की मैच हो जाएगा। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग भाई किस बेस पे टीम बनाने वाले हो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियो वॉच कर पाओगे। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।